नमस्ते साथियों, एक बार फिर से स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel babu joshi nyolakhi में। साथियों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं फर्स्ट टाइम आपकी Bacchiya साढ़े तीन माह की गाभिन जब हो जाए तो कौन कौन से लक्षण आपको दिखाई देने लगेंगे आपकी Bacchiya के अंदर। आज के वीडियो में यही बस पता करने वाले हैं और साथ ही साथ मैं आपको बताने वाला हूँ वो सारे लक्षण आपको अपने पशु में किस प्रकार से दिखाई देते हैं। लाइव में आपको दिखाऊंगा अपनी Bacchiya जो फर्स्ट टाइमर यहाँ पर आप देख सकते हो, अभी दिखाने वाला हूँ मैं जस्ट आपको कौन कौन से ऐसे symptom आपको दिखाई देंगे, क्योंकि बहुत बार ऐसा होता है कि पशुपालक भाई है वो थोड़े से विचलित रहते हैं, जब एआई करवाते हैं या क्रॉस करवाते हैं तो दिनांक नहीं लिखते हैं, लिखना भूल जाते हैं और फिर उन्हें पता नहीं रहता कि कितने दिनों का हमारा पशु है वो प्रेग्नेंट हो गया है। तो कई बार जब बीमार पशु हो जाता है तो डॉक्टर पूछता है कि आपका पशु कितने दिनों का गाभिन है, तो नहीं बता पाते हैं पशुपालक भाई, तो ऐसे में भी समस्या आती है। और साथ ही साथ यह जानना भी बेहद आवश्यक है कि आखिर हमारा पशु कितने दिनों का गाभिन हो चुका है, क्योंकि यह तो अगर हम फर्स्ट टाइमर की बात करें, अगर गाय आपकी या भैंस आपकी गाभिन हुई है तो आपको क्लियरली पता होना चाहिए, ताकि हम उससे जब ड्राई पर छोड़ें तो आसानी से छोड़ सके। भाई दो माह में ड्राई पर छोड़ना है पशु को, ताकि आगे आने वाले ब्यांत में अच्छा खासा दूध है वो इंक्रीज करे। तो अभी हम बात करेंगे फर्स्ट टाइमर बच्चा की। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, ये देखिए ये बच्चा साढ़े तीन माह की प्रेग्नेंट है और आप इसकी हाव भाव देखिए एकदम मस्त, देखिए अभी अपना आराम कर रही है। अगर हम पेट की बात करें, ये देखिए symptom सबसे पहला और बड़ा जो symptom आपको दिखाई देगा, आपको तुरंत प्रभाव से जब आपकी गाय एआई करवाए तकरीबन तकरीबन एक माह हो जाएगा, उसके बाद से ही आपको पेट थोड़ा सा उभरता हुआ बाहर की तरफ दिखाई देने लगेगा। ये देख सकते हो आप, अभी ये जो हिस्सा है पेट का, ये देखिए यहाँ से आपको पेट बाहर की तरफ दिखाई देता है। और जब आप सुबह सुबह बहुत ज्यादा गौर से देखते हैं ना, तो आपको अगर तीन महीने से ऊपर की गाभिन है तो पेट के अंदर बच्चा हिलता हुआ भी दिखाई दे जाता है। अगर सुबह सुबह आप बहुत गौर से देखेंगे तो ये चीजें जब क्लियर होगी जब आप पशुओं के अंदर रहते हो, यानी आप pasupalan बड़े अच्छे ढंग से कर रहे हो। अब अगर हम बात करें, देखिए और symptom मैं आपको दिखाना चाहूंगा, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं। दूसरा देखिए अडर देखिए, अभी इसका जो गादी है वो बनना शुरू हुई है लेवटी, ये देखिए आप थोड़ा सा उभार आपको देख सकते हो, टिट थोड़े से लंबे बढ़ते हुए आपको दिखाई दे रही है देखिए। और ये धीरे धीरे जब तकरीबन ये पाँच छः महीने की हो जाएगी तो फिर छः मई आपको यहाँ से जो गादी है वो और बढ़ती हुई उभरती हुई आपको दिखाई देगी। इसके साथ साथ इसकी जो चंचलता है, यानी फर्स्ट टाइमर है तो फर्स्ट टाइमर क्या है कि एआई या क्रॉस आप करवाते हैं उसके बाद भी तकरीबन तकरीबन एक डेढ़ महीने तक थोड़ी सी चंचल रहती है।
यानी गाभिन होने के बाद भी। लेकिन जब ये तीन महीने से ऊपर की हो जाती है ना, फिर इसका स्वभाव काफ़ी नर्म रहता है, काफ़ी शांति से रहती है ये। अच्छा खासा जो भूख है वह भी इंक्रीज करने लगती है। और एक चीज़ और देखी गई है कि जब पशु को हम हरा चारा, सूखा चारा जो भी डालते हैं, वह जो रेगुलर हम डाल रहे हैं उसमें अगर कोई प्रॉब्लम हो जाए, यानी जो हम हर रोज़ डाल रहे हैं उसमें से थोड़ा सा डिफरेंट डाल देते हैं, तो फिर खाने में भी आनाकानी करती है। जबकि जो पशु गाभिन नहीं हुआ है फर्स्ट टाइमर वाला, वह खा लेता है जो भी हम डालते हैं, लेकिन गाभिन है तो ये थोड़ा सा आनाकानी करती हुई भी नजर आएगी। इसके साथ साथ पानी भी अच्छा खासा खूब पिएगी और अब इसका जो वजन है वह निरंतर बढ़ता हुआ नजर आएगा आपको, यानी तीन महीने से ऊपर होने के बाद तेजी से इसका वजन है वो बढ़ेगा। ये भी एक ध्यान करने वाली बात है। अगर हम वेजेना पार्ट की बात करें तो अब किसी भी प्रकार का कोई भी डिस्चार्ज फर्स्ट टाइमर में खास तौर से, क्योंकि जो इन्फेक्शन होने का खतरा है वो कम रहता है इसमें, तो अभी किसी भी प्रकार का कोई सूजन या बच्चेदानी का कोई इन्फेक्शन इसमें नहीं होता है, तो कोई डिस्चार्ज भी आपको दिखाई नहीं देगा। तो ये सारे symptom हैं, ये आसानी से हम पता कर सकते हैं हमारे पशुओं के बीच में रहते हुए। इसके साथ साथ यहाँ अगर आप देखेंगे तो ये जो सलवटें हैं पीछे वाली, ये तकरीबन तकरीबन एक महीने बाद, यानी लगभग चार से साढ़े चार महीने की जब हो जाएगी, तब यहाँ आपको ये सलवटें भी भरी हुई नजर आएगी। काफ़ी कम सलवटें यहाँ पर आपको दिखाई देगी, जो धीरे धीरे अब यहाँ से आप देखेंगे, देखिए ये जो गादी का उभार आपको नजर आ रहा है, नीचे लटकता हुआ दिखाई दे रहा है, ये काफ़ी अच्छी जो पहचान है इस Bacchiya में नजर आई है। तो I hope आपको यह पसंद आया होगा। पसंद आया तो Video like करना, चैनल पर सब्सक्राइब करना। मिलते हैं अगले Video में। जय हिंद।